नमस्कार मेरे प्रिय विद्यार्थियों, पीएससी का फिर से रिवाइज कैलेंडर जारी हो चुका है। राज्य सेवा जो परीक्षा है वो 2019 के इंटरव्यू अप्रैल में होंगे और फाइनल लिस्ट आपकी जून में चालू हो जाएगी। तो कृपया वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी आपको क्लियर जानकारी मिल सके और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे तुरंत आपको अपडेट मिल सके। क्या बता रहा कि राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2022 जो है वो अगले साल जनवरी में होने वाली है। विज्ञापन इसी वर्ष दिसंबर में आ जाएगा। यानी यदि आप 2022 की तैयारी करना चाहते हैं तो तैयारियाँ अभी से शुरू कर दें, क्योंकि पूरा पूरा एक साल आपके पास समय है, ग्यारह महीने दस महीने का, तो आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। क्या कह रहा है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग mppsc ने पुरानी तथा 2022 की सभी प्रमुख परीक्षाओं के लिए नए सिरे से एग्जाम कैलेंडर जारी कर दिया है। शुक्रवार को जारी कैलेंडर में आगामी परीक्षाओं का जिक्र है। इसमें कहा गया है कि राज्य सेवा परीक्षा 2022 के लिए विज्ञापन इस साल दिसंबर में जारी होगा, जबकि जनवरी 23 में प्रारंभिक परीक्षा होगी। फरवरी में रिजल्ट आएंगे, मई में मुख्य परीक्षा होगी, जबकि अगस्त में इसका रिजल्ट आएगा। अक्टूबर में इंटरव्यू होगा, नवंबर में फाइनल सूची जारी कर दी जाएगी। वहीं वन सेवा परीक्षा 2022 का विज्ञापन भी दिसंबर में आ जाएगा। जनवरी 2023 में परीक्षा होगी, फरवरी में रिजल्ट आएगा, अप्रैल में मुख्य परीक्षा होगी, मई में रिजल्ट, ये सब हो जाएगा और जून में इसकी फाइनल लिस्ट आ जाएगी। ऐसे समझे पूरे एग्जाम कैलेंडर को। राज्य सेवा जो वन परीक्षा है वो 2019 के इंटरव्यू अप्रैल में होंगे, इसी माह में फाइनल रिजल्ट भी आ जाएगी, जो लिस्ट है पूरी वो आ जाएगी। फिर राज्य सेवा परीक्षा 2020 इसी साल 24 से 29 अप्रैल तक होने हैं, इसका रिजल्ट जुलाई में आएगा। इंटरव्यू सितंबर में होंगे, जबकि फाइनल लिस्ट अक्टूबर में लगेगी। राज्य वन सेवा परीक्षा 2020 इसी साल 24 जुलाई को होगी, इसका रिजल्ट अगस्त में आएगा। इंटरव्यू अक्टूबर में होंगे, जबकि फाइनल लिस्ट नवंबर में आएगी। 29 जून को होगी राज्य सेवा 2021 की प्रारंभिक परीक्षा, रिजल्ट जुलाई में। इधर राज्य सेवा परीक्षा 2021 में भी बदलाव किया गया है, प्रारंभिक परीक्षा 19 जून को होगी, जुलाई में रिजल्ट आएगा। मुख्य परीक्षा 24 से 29 नवंबर तक होगी, इसका रिजल्ट फरवरी में जारी होगा और इसके अप्रैल में इंटरव्यू होंगे, मई में फाइनल लिस्ट जारी होगी। और राज्य सेवा वन सेवा परीक्षा जो जो 2021 है उसकी प्रारंभिक परीक्षा 19 जून को होगी, रिजल्ट जुलाई में आएगा। मुख्य परीक्षा 4 दिसंबर को होगी, इसका रिजल्ट दिसंबर में ही आएगा, जबकि फरवरी में इंटरव्यू होंगे और मार्च में फाइनल लिस्ट इसकी जारी होगी। बाकी परीक्षाओं के लिए भी शेड्यूल जारी हो गए हैं, आइए इसको हम समझते हैं अच्छे से। डेंटल सर्जन एग्जाम 2019 23 जनवरी को हो चुकी है, फरवरी में ही रिजल्ट आएगा, मार्च में इंटरव्यू और उसी के माह इसकी फाइनल लिस्ट आ जाएगी।
सहायक प्रबंधक लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण परीक्षा 6 मार्च 2022 को होगी। परिणाम भी इसी माह आएँगे, इंटरव्यू अप्रैल में होंगे, मई में फाइनल चयन सूची आ जाएगी। फिर है स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम 2020 के इंटरव्यू अप्रैल में होंगे, फाइनल लिस्ट भी उसी माह जारी हो जाएगी। सहायक संचालक संवर्ग सामाजिक न्याय परीक्षा 23 जनवरी को हो चुकी है, फरवरी में रिजल्ट आ जाएँगे, इंटरव्यू अप्रैल में होंगे, जबकि फाइनल लिस्ट भी उसी माह में आएगी। सहायक जिला लोक अभियोजन अधिकारी परीक्षा 2021 अब 16 अक्टूबर को होगी, नवंबर में रिजल्ट आएँगे, जनवरी में इंटरव्यू होंगे, फरवरी में फाइनल लिस्ट इसकी आएगी। स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम 2021 में इस बार 22 मई को होगी, जून में रिजल्ट आएँगे, अगस्त में इंटरव्यू होंगे और फाइनल लिस्ट भी अगस्त में ही आएगी। आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी इसी साल 2021 वाली जो भर्ती है इसी साल 11 सितंबर को होगी, अक्टूबर में रिजल्ट आएँगे, दिसंबर में इंटरव्यू होंगे और जबकि जनवरी में इसकी फाइनल लिस्ट आएगी। उप पुलिस अधीक्षक रेडियो परीक्षा इसकी 22 मई को होगी, जून में रिजल्ट आ जाएगा, सितंबर में इंटरव्यू हो जाएँगे और अक्टूबर में इसकी फाइनल लिस्ट आ जाएगी। असिस्टेंट सर्जन वेटनरी सर्जन परीक्षा 28 अगस्त को होगी, सितंबर में रिजल्ट आएगी, अक्टूबर में इसके इंटरव्यू होंगे, जबकि नवंबर में इसकी फाइनल लिस्ट आएगी। इस प्रकार पूरा mppsc का जो exam calendar है वो संशोधित करके दिया गया है। इसको अच्छा समझ लें और आप जिसकी तैयारी करना चाहते हो अच्छे से तैयारी करें और मन लगा के करें, शेड्यूल को उसको अच्छे से बना के रखें, जिससे आपको एक अंदाजा रहे कि एग्जाम कब होना है, उसी हिसाब से अपने स्पीड को आप घटा बढ़ा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।